एक फिल्म आई थी और उस फिल्म का डायलॉग बड़ा ही प्रचलित हुआ था। वो डायलॉग ये था कि 50-50 कोस दूर जब बच्चा रोता है तो उसकी मां कहती है, बेटा सो जा वरना गब्बर आ जाएगा। bihar में फिर इस बार एक गब्बर की एंट्री होने वाली है और वो गब्बर क्या कुछ करने जा रहा है, वो गब्बर कौन है और उसकी एंट्री कब से होने जा रही है, इन तमाम चीजों पर एक बड़ा अपडेट लेकर के हमारे बीच हमारे एडिटर इन चीफ आने वाले हैं। स्वागत करते हैं उनका और उन्हीं से जानते हैं कि ये गब्बर कौन है। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
कौन है गब्बर जिसके एंट्री से bihar में खलबली मची हुई है, जलजला आ गया है?
सबसे बड़ी बात तो पुरुषोत्तम कि जो डायलॉग आपने अभी इंट्रो में शूट किया, आ, मुझे लगता है कि वो बहुत परफेक्ट डायलॉग है इसके लिए, क्योंकि शिक्षा विभाग में अभी KK Pathak ने जिस तरीके से हड़कंप मचाया, हालांकि KK Pathak के जाने के बाद तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि KK Pathak ने यहाँ से ये लूट लिया, वहाँ से वो लूट लिया।
जी। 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 हम्म।
हालांकि ये सारी बेमानी बातें हैं।
हम्म।
KK Pathak एक एडमिनिस्ट्रेटर हैं, एक सख्त एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और सच मानिए तो लैंड रिफॉर्म जहाँ पे अभी उनकी पोस्टिंग हुई है
हम्म। हम्म।
उसमें KK Pathak की बड़ी आवश्यकता है। आपको याद होगा पुरुषोत्तम, कभी कुछ दिन पहले जब KK Pathak का नोटिफिकेशन हुआ था तो हम लोगों ने एक प्रोग्राम उसके लिए किया था, और मुझे लगता है कि हम लोगों के उस आ, जो हमारा वो प्रोग्राम था, वीडियो था, उस पर 200 से ज़्यादा लोगों के कंप्लेन आए हैं रिगार्डिंग लैंड रिफॉर्म।
हम्म। वीडियो था, हाँ। हम्म। आए थे, हम्म।
और सबकी जो समस्या है वो सबकी समस्या सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई है और कर्मचारियों और कर्मचारियों से जुड़ी हुई है।
भ्रष्ट कर्मचारियों से। जी।
एक व्यक्ति ऐसा नहीं है। मुझे लगता है कि उस वीडियो को भी लगभग साठ सत्तर हजार लोगों ने देखा है ना, और काफी संख्या में, मैंने 200 तो मैंने थोड़ा कम कर दिया, हाँ काफी संख्या में काफी कॉल्स भी हम लोगों को आए जिसमें कि ये लोगों ने अपनी समस्याओं को बताया, और एक व्यक्ति ऐसा नहीं था जिसने karmchari के बारे में पॉजिटिव रिपोर्टिंग की।
हाँ, लोगों ने देखा था जी। फोन कॉल भी वो। हम्म। हम्म।
वो वीडियो KK Pathak ने भी देखा, मेरी बात भी उनसे हुई थी, है ना, उस समय हालांकि वो थोड़ा डायलेमा में थे, लेकिन अभी जो पाँच दिन पहले ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है, जिसमें जो मोतिहारी के पूर्व जिलाधिकारी थे जिनको कि चार्ज दिया गया था Patna डीएम का, Patna डीएम के तौर पर उन्होंने चुनाव संपन्न कराया, बाद में फिर से चंद्रशेखर जी जो हैं वो ज्वाइन कर लिए Patna डीएम के तौर पर इनको पथ निर्माण विभाग का एमडी बनाया गया है।
Patna डीएम जी। एमडी बनाया गया
और उसी क्रम में जिन पांच आईएएस अफसर्स का ट्रांसफर पोस्टिंग हुई थी उसमें KK Pathak का भी नाम था, और KK Pathak अपने उस पद पे जहां एसीएस जो हैं additional chief secretary land reform, उस पर वो बने रहेंगे।
जी। अच्छा, ये कयास लगाया जा रहा था सर कि KK Pathak नहीं आएंगे।
नहीं, कयास लगाए जा रहे थे जिस वक्त ये नोटिफिकेशन आया था और ये बातें हवा में उठ के आई थी, हवा में क्या उठ के आई थी, उनके ऑफिस के सामने वो बोर्ड भी लगाया गया था। लेकिन पुनः सरकार ने एक बार लैंड रेवेन्यू का जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के लिए KK Pathak को अपने पद पर पदस्थापित किया है और आज तीस तारीख है, आज संडे है, आज उनकी छुट्टी समाप्त हो रही है, कल से वो ज्वाइन करेंगे।
अच्छा। जी। करने गब्बर आ रहे हैं।
अब अब एक बात समझ लीजिए, देखिए हम लोग तो आ, आप गब्बर सिंह का जो डायलॉग था, जैसे आपको बताएं कि उस क्रम में एक और फिल्म आई थी गब्बर इज बैक, है ना, तो वो भी जो फिल्म थी वो फिल्म भी मैंने करप्शन के अगेंस्ट में वो जो फिल्म थी, मैंने अब ये समझिए कि गब्बर का जो नाम है ना, गब्बर शोले फिल्म में खलनायक जरूर था, लेकिन बाद में गब्बर को एक हीरो के तौर पे, नायक के तौर पे उसको लाया गया, एस्टैब्लिश किया गया, खास करके वो जो फिल्म आई थी गब्बर गब्बर इज बैक, अक्षय कुमार की फिल्म थी, तो Gabbar is back, K K Pathak is back, Gabbar is back और करप्शन, देखिए लैंड रिफॉर्म में जितना करप्शन है वो करप्शन आप मान लीजिए कि वो करप्शन कहीं नहीं है, पूरा का पूरा सिस्टम भ्रष्ट है।
हाँ। हाँ। अगेंस्ट में। नायक के तौर पर जी। एस्टेब्लिश किया गया। हाँ। हम्म, अक्षय कुमार की जो फ़िल्म थी। हाँ जी। कहीं नहीं।
और हम आपको बता दें कि बहुत सारे तो कर्मचारी ऐसे हैं जिनको सरकारी सैलरी जो मिलती है वो सैलरी उसको छूने की जरूरत नहीं पड़ती है।
हम्म। छूने की ज़रूरत नहीं है।
कर्मचारी के पास दो दो अटर्नी होते हैं, है ना, जो लोगों से बिना पैसा लिए उनका काम करते नहीं है।
हम्म।
सरकार कितनी भी सख्त क्यों नहीं हो जाए।
हम्म।
अभी आप देखिए कि सारे सरकार ने क्या कहा, सरकार ने कहा कि सारे सिस्टम को हम ऑनलाइन कर देंगे।
हम्म ऑनलाइन कर दो।
ऑनलाइन में भी इन लोगों ने क्या किया, जिससे उसको पैसा कई तरह की जमाबंदियों में फेर हेर फेर करके किसी का जमाबंदी हटा दिया, किसी किसी आधार नंबर गलत, तमाम तरह की चीज़ें, क्योंकि वो काम उनको करना था, उनको करवाना था, तो उस तरीके से करवा के इन लोगों ने एक सेफ जोन अपना बना के रखा और उसको डाटा ऑपरेटर के साथ सेटिंग करके इन लोगों ने उल्टा पुल्टा चढ़वा दिया।
हाँ। आधार नंबर गलत डाल दिया, बहुत सारा चीज़ किया होगा। उल्टा पुल्टा चढ़वा दिया।
और अब क्या है कि अब उसको दुरुस्त कराने के लिए लोग लोगों को लूट रहे हैं।
पैसा दीजिए। हम्म।
मतलब आप ये समझ लीजिए। और दूसरा मैं आपको बताऊं, जैसे KK Pathak जी से हमारी बातचीत हुई थी तो हम लोगों ने कहा था उनको कि जितने कर्मचारी हैं उनके संपत्तियों की जांच करा दें, करप्शन का खुलासा हो जाएगा।
कराई
क्योंकि कुछ ऐसे कर्मचारी भी हैं, है ना, जो सीओ को अपने पॉकेट में लेके चलते हैं, जो उनके पदाधिकारी हैं सीओ, सीआई तो छोड़ दीजिए, सर्किल इंस्पेक्टर का तो कोई औकाते नहीं, औकाते नहीं है।
अच्छा। औकात नहीं।
सीओ की भी जो स्थिति है, और सीओ ही नहीं, CO, DCLR, LRDC, ADM जो पदाधिकारी हैं, उन सारे पदाधिकारियों को पॉकेट में लेके चलता है, तो उसके पास इतना पैसा है।
LRDC जो है हम्म।
और एक बात समझ लीजिए, भू माफियाओं का
अच्छा। हम्म।
जो नेक्सस है, उस नेक्सस में उनका सबसे बड़ा मददगार कौन है? कर्मचारी।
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 हम्म।
तो कर्मचारियों पे अगर नकेल हो जाए, कर्मचारियों को अगर दुरुस्त कर दिया जाए, है ना, तो लोगों को बड़ा लाभ होगा। और लोग जो, मैंने लोग जो त्राहिमाम हैं, मैंने ये समझ लीजिए कि एक निरंकुश शासन जो होता है, उस निरंकुश शासन के पीछे जो लोग त्राहिमाम हैं, तो आज जिनको अपना रसीद कटवाना है, जिनको जमीन की रजिस्ट्री करवानी है, वो त्राहिमाम इस चीज़ को लेके हैं कि रजिस्ट्री तो हमारी हो गई है ना, अब हमारा दाखिल खारिज होगा कि नहीं होगा।
हाँ। हम्म।
और एक रिफॉर्म, अगर हमारी बात KK Pathak जी तक पहुंच रही हो तो हम तो ये चाहेंगे कि सिस्टम को कुछ इस तरीके से बनाया जाए कि अगर जमीन की रजिस्ट्री होती है तो रजिस्ट्री होने के साथ साथ उनका दाखिल खारिज और उनका रसीद भी ऑनलाइन साथ साथ हैंड टू हैंड काट के दे दिया जाए। कर्मचारियों की, की मोनोपोली जो है, मोनोपोली खत्म हो जाएगी और सरकार को जो रिवेन्यू है वो रिवेन्यू सरकार के पास बहुत प्रॉपर तरीके में आएगा।
प्रॉपर तरीके। अगर इतना कुछ कंट्रोल होता है तो इसमें एक चीज और सामने आ रही है कि क्राइम का भी कंट्रोल हो जाएगा, क्राइम पे भी जो है कंट्रोल का पूरा जो नेक्सस है वो कंट्रोल होने में काफी हद तक ठीक होगा।
देखिए, निश्चित तौर पे है क्या ना कि मान लीजिए कि आज जो क्राइम होता है वो क्राइम होता है, उनको ऑप्शन मिलता है तभी क्राइम होता है। आज आज क्या स्थिति, आज स्थिति किसी का जमीन कोई खड़ा होकर कहीं बेच देता है, है ना। तो ये जो स्थिति पैदा होगी इसमें रिफॉर्म की जरूरत है। और KK Pathak जी से हम लोगों का तो आग्रह यही होगा कि इन इन चीज़ों पर थोड़ा ध्यान रखते हुए इस दिशा में इन चीज़ों को आगे बढ़ावें। दूसरी एक बात और कि हम अपने दर्शकों को ये आगाह करना चाहेंगे कि जितने लोगों ने हमको कंप्लेंट्स अपने दिए हैं, लोगों ने आ, ये हमारे जो आ, पोस्ट है उस पोस्ट के ऊपर मैसेज में कंप्लेन दिए हैं, आप अपने सारे डिटेल्स हमको प्रोवाइड कीजिए। आप अपने सारे डिटेल्स हमारे मेल आईडी पे हमको प्रोवाइड कीजिए। मेल आईडी हमारा जो Final Post का मेल आईडी है उस पर, या फिर जो मैसेज ही है उस मैसेज पे ही आप अपना डिटेल्स हमको प्रोवाइड कीजिए।
प्रोवाइड करेगी।
हम आपसे वादा करते हैं कि हम आपको न्याय दिलवाएंगे, आपकी आवाज़ उठाएंगे और आपकी समस्याओं के लिए आपको समाधान के रास्ते पर ले चलेंगे।
चलिए, ये तो बात हो गई कि लोगों का जो कंप्लेन था, जो हमारे भ्रष्ट karmchari लोग हैं वो लोग भी इस वीडियो को देख रहे होंगे, और जो भ्रष्ट अधिकारी लोग हैं उनका अब क्या होगा?
देखिए, एक बात तो आप समझ लीजिए, KK Pathak की नकेल तो लगेगी, है ना, और वो नकेल लगेगी और आप मान लीजिए कि बहुत सारे पदाधिकारी जो हैं वो सस्पेंड होने जा रहे हैं, कुछ डिसमिस भी होने जा रहे हैं, है ना। और संपत्ति की जांच सिर्फ कर्मचारियों की नहीं होगी, राजस्व विभाग में जितने भी लोग हैं, कुछ डाटा हम लोगों के पास भी हैं, है ना, वो डाटा भी हम लोग उपलब्ध कराएंगे। और सब लोगों के गर्दन पे तलवार लटक गई है और KK Pathak से ये उम्मीद है कि वो सबका इलाज करेंगे,
मतलब भ्रष्ट अधिकारियों का, कर्मचारियों का Final Post भी अब नींद हराम कर देगा।
कर देगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आप देख रहे थे कि KK Pathak कल से ज्वाइन करने जा रहे हैं, बहुत खुशी की बात है। और KK Pathak के साथ साथ Final Post की भी पैनी नजर रहेगी। आपका जो भी कंप्लेन है, और खास तौर पे हिदायत देना चाहेंगे भ्रष्ट कर्मचारियों को कि अभी भी वक्त है, सुधर जाइए, नहीं तो Final Post अब लग गया है, अब भ्रष्टाचार नहीं होने देगा। हम लोग यहां से लेकर के Patna तक आवाज उठाएंगे और लोगों के साथ खड़े रहेंगे कंधे से कंधा मिला करके।
Patna ही नहीं, Final Post का ऑफिस Patna के साथ साथ दिल्ली में भी ओपन होने जा रहा है, तो आवाज जो उठेगी वो सिर्फ विधानसभा ही नहीं, अब संसद में भी गूंजेगी।
जी। दिल्ली तक। तो आवाज हमारी अब दिल्ली तक भी पहुंचने जा रही है। इसकी तमाम डिटेल जो दिल्ली हमारा ऑफिस खुल रहा है और क्या कुछ होने जा रहा है दिल्ली में, हम उसके बारे में एक अलग से छोटा सा वीडियो बना करके आपको बताएंगे। तो KK Pathak आ रहे हैं, कल से bihar में भूचाल आने वाला है। सुधर जाइए भ्रष्ट कर्मचारियों और अधिकारियों। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए Final Post. हमें दीजिए इजाजत। कमेंट में अपनी राय जरूर रखिएगा।